जैसे पानी के बिना नदी बेकार है, अतिथि के बिना कोई भी आंगन बेकार है, और प्रेम ही ना हो तो सब सगे संबंधी मित्र बेकार हैं, उसी तरह यदि गुरु ना हो तो पूरा जीवन बेकार है। नमस्कार, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने चैनल चेतना मंच पर, और इस समय आप देख रहे हैं अपना प्रिय कार्यक्रम मंथन। आज गुरु पूर्णिमा है, यानी अपने अपने गुरुजनों के पूजन करने का दिन, उनको याद करने का दिन, नमन करने का दिन। हमारी भारतीय संस्कृति में हमेशा से गुरुओं का सर्वोपरि स्थान रहा है, यानी गुरुजन हमारे लिए सबसे खास रहे हैं। हिन्दु कलेंडर के अनुसार आज आषाढ़ माह की पूर्णिमा तिथि है। आषाढ़ माह की पूर्णिमा वेस्टर्न यूपी में और हरियाणा में इसको पूर्णवासी भी कहते हैं। आषाढ़ माह की पूर्णिमा तिथि है और इस दिन गुरु पूर्णिमा मनाई जाती है। खाली भारत में नहीं मनाई जाती है गुरु पूर्णिमा, नेपाल में, भूटान में और हां जापान में बुद्धिस्ट भी गुरु पूर्णिमा मनाते हैं। हिंदू धर्म में गुरु का स्थान भगवान से भी पहले रखा गया है। गुरु पूर्णिमा को व्यास पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन दुनिया के सबसे पहले गुरु, सवाल यह है ना कि गुरु पूर्णिमा हम मनाते क्यों हैं, गुरु पूर्णिमा का मनाना कहां से प्रारंभ हुआ, तो मैं आपको बताता हूं। आज के दिन यानी आषाढ़ माह की पूर्णिमा के दिन दुनिया के सबसे पहले गुरु Maharishi Ved Vyas का जन्म हुआ था। इस विशेष पूर्णिमा तिथि पर गुरु की पूजा और आराधना की जाती है। गुरु के माध्यम से ही हम ज्ञान को प्राप्त करते हैं। गुरु शब्द गु प्लस रू से बनता है, यानी यदि हम इसको समझने का प्रयास करें तो गु माने अंधेरा, रू माने उजाले की ओर, अर्थात गुरु हमें अंधेरे से उजाले की तरफ बढ़ने का रास्ता दिखाते हैं। भारतीय संस्कृति में गुरु का महत्व, सम्मान और सच्ची निष्ठा, समर्पण का भाव हमेशा रहा है। गुरु के प्रति हमारा सम्मान, हमारी सच्ची निष्ठा, हमारा समर्पण पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है।
वेदों की रचना वेद, जिसको आदि ज्ञान भी कहा गया है, प्रथम ज्ञान भी कहा गया है, उन्हीं वेदों की रचना और वेदों के बारे में शिक्षा देने वाले महर्षि वेद व्यास को हिंदू धर्म में प्रथम गुरु का दर्जा प्राप्त है। मायने पूरी दुनिया में वेद व्यास दुनिया के प्रथम गुरु माने जाते हैं। इसी कारण उनकी जयंती पर हर वर्ष आषाढ़ पूर्णिमा तिथि को गुरु पूर्णिमा मनाई जाती है। इसको हम कहीं-कहीं व्यास पूर्णिमा भी कहते हैं। कुछ इलाकों में इसको हम व्यास पूर्णिमा के नाम से ही मनाते हैं। आज वही दिन यानी गुरु पूर्णिमा है, व्यास पूर्णिमा है। अच्छा, पहले ये जान लेते हैं कि विश्व के प्रथम गुरु वेदव्यास कौन थे। जी हां, वेदव्यास का जन्म यमुना नदी के किनारे एक छोटे से द्वीप पर हुआ था। उनके पिता का नाम ऋषि पाराशर तथा का तथा माता का नाम सत्यवती था। व्यास के शरीर के रंग को देखते हुए काले थे। उनके शरीर के रंग को देखते हुए उनका नाम कृष्ण भी रखा गया था। आरंभ में वेद यानी हमारा मूल ज्ञान एक ही था, एक वेद था। व्यास ने यानी कृष्ण ने इनका अध्ययन, उस वेद का अध्ययन किया। मंत्रों के आधार पर उन्होंने वेद को चार भागों में विभाजित किया। इस प्रकार हमारे आज के वेद यानी ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद चार वेद हो गए। व्यास जी ने वेदों को नया स्वरूप दिया, इसलिए वे वेद व्यास कहलाए। Maharishi Ved Vyas विद्वान और तपस्वी थे। इनका सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ महाभारत है। वेद तो चूंकि आदि ग्रंथ है, उसका उन्होंने अध्ययन किया और उसको सिस्टमेटिक किया, चार भागों में बांटा, लेकिन इनका लिखा हुआ जो मूल ग्रंथ है वो है महाभारत। महाभारत में आप जानते हैं 18 पर्व हैं। महाभारत को पांचवा वेद भी कहा जाता है। महाभारत की रचना उन्होंने लोक कल्याण की भावना से की थी। अब ये तमाम बहस का विषय है कि महाभारत हुआ था कि नहीं हुआ था, महाभारत कोई कहानी है कि कल्पना है, उसमें आज हम नहीं जाते। महाभारत की रचना वेद व्यास ने लोक कल्याण यानी सामान्य जन के कल्याण के लिए की थी। एक कहानी बहुत प्रचलित है। कहानी ये कि महाभारत को लिखने के लिए गणेश जी से कहा गया। गणेश जी ने कहा, मेरी एक शर्त है, मेरे लिखते समय मेरी लेखनी यानी मेरी कलम रुक ना जाए। मुझे बोलते रहो, मैं लिखता रहूँगा, यदि मेरी कलम रुकी तो मैं वहीं रुक जाऊँगा, तो मैं लिखना बंद कर दूँगा। व्यास जी ने कहा ठीक है। उन्होंने इस तरह के श्लोक बोले। व्यास जी ने इस तरीके से श्लोक बोलने शुरू किए कि जितनी देर में गणेश जी श्लोक को समझ करके लिख पाते, उतनी देर में व्यास जी अगला श्लोक सोच लेते। महाभारत के माध्यम से महर्षि वेद व्यास ने प्रत्येक मानव मात्र को सदाचार, धर्माचरण, त्याग, तपस्या, कर्तव्य परायणता, हमारा कर्म क्या है, तथा भगवान के प्रति, प्रकृति के प्रति, परमपिता परमात्मा के प्रति भक्ति का संदेश दिया। इसी ग्रंथ द्वारा वेद व्यास जी ने बताया कि मनुष्य, ध्यान से सुनिए, वेद व्यास जी क्या कहते हैं कि मनुष्य कठिनाइयों का सामना किस प्रकार कर सकता है और उन पर विजय कैसे प्राप्त कर सकता है। महाभारत के वन पर्व में एक जगह वो कहते हैं कि मनुष्य के पास सुख के बाद दुख और दुख के बाद सुख क्रम से वैसे ही आते हैं जैसे रथ के पहिए होते हैं, रथ के चक्के होते हैं, घूम करके फिर वहीं आना है। वैसे ही हमारे पास भी दुख और सुख घूम करके आते रहते हैं। चक्के की तिल्ली जैसे घूमती है वैसे ही सुख दुख घूमते हैं। है ना, कितनी शानदार बात, और एक वाक्य में कह दी। महाभारत के शांति पर्व में भीष्म द्वारा युधिष्ठिर को एक उपदेश दिया गया था और उपदेश इतना महत्वपूर्ण है दुनिया के प्रत्येक राजा पर, आज तो खैर राजा नहीं होते, प्रत्येक प्रधानमंत्री और प्रत्येक राष्ट्रपति पर फिर फिट बैठने वाला, सीखने वाला और जानने वाला संदेश है। संदेश कहता है कि हे राजन, तुम पुरुषार्थ के लिए प्रयत्नशील रहो। पुरुषार्थ मायने कर्म करो, पुरुषार्थ के लिए प्रयत्नशील रहो। पुरुषार्थ के बिना केवल भाग्य के बल पर राजा उद्देश्यहीन हो जाता है। राजा आवश्यकता अनुसार कठोरता और कोमलता का सहारा भी ले। राजा को अपने स्वार्थ के कार्यों का परित्याग कर देना चाहिए। उसे वही कार्य करना चाहिए जो सभी के लिए, प्रत्येक प्राणी मात्र के लिए हितकारी हो। उस समय सभी व्यक्ति वेदों का पाठ नहीं करते थे।
वेद व्यास जी के जमाने में। धीरे धीरे ऐसे लोगों की संख्या बढ़ती गई। व्यास ने विचार किया कि बहुत संख्या में लोग भारत की संस्कृति से अनजान है जो आज भी हैं। वेद व्यास ने पुराणों का संकलन किया और सभी को सहज और सरल रूप में पुराणों की रचना करके हमें सौंपा। महर्षि वेदव्यास की प्रमुख रचनाएं महाभारत, अठारह पुराण और वेदांत दर्शन हैं। यदि नहीं पढ़ी है तो पढ़ना जरूर। अठारह पुराणों में व्यास जी के द्वारा दो बड़ी महत्वपूर्ण बातें बताई गई हैं। वो ये कि परोपकार से पुण्य प्राप्त होता है। परोपकार मायने दूसरे का भला करना, किसी की मदद करना, पर उपकार, दूसरे की मदद करना, सहयोग करना, उससे बड़ा पुण्य प्राप्त होता है। प्रकृति आपके ऊपर आशीर्वाद बरसाती है। और दूसरा, पीड़ित करने से, किसी को भी पीड़ित करने से, किसी को भी दुखी करने से पाप की प्राप्ति होती है। यह तो हुई बात गुरु पूर्णिमा और विश्व के प्रथम गुरु की। अब जरा कुछ गुरु घंटालों की बात कर लें। हाँ, गुरु घंटाल शब्द सुनकर आप शायद चौंक गए होंगे और सोच रहे होंगे कि आखिर ये गुरु घंटाल कौन होते हैं। जी हाँ, ये वो लोग हैं जो हमारी महान ऋषि और सन्यासी गुरु परंपरा को कलंकित करते हैं। इस श्रेणी में गुरु बनकर छोटी छोटी बच्चों तक से दुराचार यानी रेप तक कर देने वाले आपको नाम पता ही है। तथाकथित धर्म गुरु आसाराम बापू, राम रहीम और ऐसे ही जाने कितने नाम। ऐसे ढेर सारे गुरु घंटाल आपके आसपास भी हैं, आपके चारों तरफ घूम रहे हैं। ऐसा भी नहीं है कि ये गुरु घंटाल हमारे इसी युग में पाए जाते हैं, ये हर युग में होते हैं। ऐसे ही एक गुरु घंटाल की कहानी आपको सुनाता हूं। कहानी सैकड़ों वर्ष पुरानी है। बनारस में बहुत ही भोला भाला एक व्यापारी रहता था। उसके पास धन दौलत तो खूब थी, किंतु वे वो बेचारा भगवान के दर्शन करने के लिए बहुत लालायित था। जरा रुकिए, मुझे कैमरे के पीछे से प्रवीण जी निर्देशित कर रहे हैं कि आज के मंथन का कार्य समय पूरा हो गया है।
आज का मंथन यहीं विराम देते हैं, किंतु आपसे वायदा रहा इस कहानी को कल सुनाऊंगा और आपको कल ठीक शाम को सात बजे ढेर सारे गुरु घंटालों से भी परिचित कराऊंगा। आज बस इतना ही। आपके भीतर बैठे परमपिता परमात्मा को प्रणाम करता हूं, मेरा प्रणाम स्वीकार करें। नमस्कार।